ऑरेंज रूह अफ़ज़ा पी पी के आप बोर हो गए हैं, इस बार बनाइए BLUE LAGOON MOCKTAIL. इसका सिरप हम घर पे ही बनाएंगे। Hello friends, welcome back to my channel Be Veg with Geet. आज मैं बनाने वाली हूँ BLUE LAGOON MOCKTAIL. ये आपने फंक्शंस में, रेस्टोरेंट्स में तो बहुत बार पिया होगा। आज मैं इसे घर में बनाऊंगी, वो भी बिल्कुल सिंपल तरीके से। मॉकटेल बनाने के लिए चलते हैं मेरी किचन में। मॉकटेल बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप चीनी और two third cup of water. जितनी चीनी है उससे थोड़ा सा कम पानी लेंगे हम। दो हमें चाहिए ऑरेंज या किन्नू या माल्टा, आपके पास जो भी मिले आप वो ले सकते हैं। और ये दालचीनी का एक छोटा टुकड़ा, और ये है ब्लू फूड कलर। ये आपको ऑनलाइन बहुत इजीली मिल जाएगा। मैंने भी इसे ऑनलाइन ही मंगाया था। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और ये सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का आया था और ये आपको लोकल मार्केट में भी इजीली मिल जाएगा। सबसे पहले हम ग्रेटर लेंगे और जो ऑरेंज के जो ये छिलके होते हैं, ऑरेंज पील होता है, इसे हम ग्रेट कर लेंगे। हमें ऑरेंज को नहीं ग्रेट करना, सिर्फ घुमा घुमा के इसके पील को ही ग्रेट करना है। ये देखिए इस तरीके से मैंने दोनों ऑरेंज के पील को ग्रेट कर लिया है। अब ये ऑरेंज है, इसे फेंकना नहीं है, इसे भी हम यूज़ करेंगे। सबसे पहले जो हमने जेस्ट तैयार किया है, इसे ऑरेंज जेस्ट कहा जाता है। जो इसके छिलके होते हैं, इसके अंदर बहुत सारे ऑयल्स और जो न्यूट्रिशंस होते हैं, आज हम वो सब कुछ यूज़ करेंगे। और जो ये ऑरेंज है, इसे हम काट लेंगे पहले और इसका हम जूस निकाल के वो भी यूज़ करेंगे। अगर आपके पास जूसर है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आज लेमन स्क्वीज़र यूज़ किया है इसके लिए। ये देखिए इस तरीके से एक एक पीस करके हम इसमें डाल देंगे और फटाफट से इसका जूस निकाल लेंगे। मैंने ये ऑरेंज यूज़ किया है, आप चाहें तो मौसमी भी ले सकते हैं, जो भी आपको इजीली मिल जाए आप वो ले सकते हैं। ये देखिए जूस हमारा रेडी हो गया है। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे हम एक कप चीनी और टू थर्ड कप पानी। जितनी चीनी है उससे थोड़ा सा कम पानी लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे, नहीं तो सिरप सारा पतला पतला होगा और वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। इसे हम स्लो फ्लेम पर ही पकाएंगे, घुमाते रहेंगे जब तक चीनी अच्छे से घुल नहीं जाती। ये देखिए चीनी अच्छे से घुल गई है। अब इसमें बॉईल भी आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक दालचीनी का टुकड़ा और फिर हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने ऑरेंज के पील को ग्रेट किया था, ऑरेंज जेस्ट, वो हम इसमें डाल देंगे। दो से तीन मिनट तक हम इसे स्लो फ्लेम पर ही बॉईल करेंगे ताकि जो ये ऑरेंज के छिलके का सारा ऑयल और फ्लेवर है वो सब इसके अंदर आ जाए।
अब हमने जो ऑरेंज जूस रेडी किया था वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसे दो से तीन मिनट तक और बॉईल करेंगे अच्छे से। ये देखिए बॉईल हो गया है और ये सिरप गाढ़ा भी हो गया है। अब इसको हम फ्लेम ऑफ करके छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। ये देखिए सिरप बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब हम लेंगे क्लीन बोल, उसके ऊपर रखेंगे स्ट्रेनर और इसे अच्छे से छान देंगे। अच्छे से छानेंगे एक स्पून की हेल्प से दबा दबा के, ताकि इसके सारे फ्लेवर्स इस सिरप के अंदर आ जाएं। ये देखिए सिरप हमारा बिल्कुल रेडी है। अब जो ब्लू कलर हमने लिया था वो हम इसमें डालेंगे। तीन से चार ड्रॉप हम इसमें डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये कलर बिल्कुल अच्छे से सिरप के अंदर मिक्स हो जाए। आप चाहें तो कलर को अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन अगर BLUE LAGOON है तो कलर तो हमें डालना ही पड़ेगा। हमारा सिरप रेडी है। हम एक ग्लास लेंगे, उसके ऊपर हम लेमन से इस तरीके से थोड़ा सा कवर करेंगे पहले, और इसे पिसी हुई चीनी में हम डिप करेंगे, जिससे देखने में बहुत सुंदर लगता है। इसमें डाल देंगे हम आइस और फिर हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने सिरप रेडी किया है वो। हम इसमें एक एक चम्मच डाल रहे हैं, बाकी आप अपने मीठे के अकॉर्डिंग डाल लें। इसमें डालेंगे एक एक लेमन स्लाइस और थोड़े से मिंट लीव्स। और अब मैं डालने वाली हूँ इसमें स्प्राइट। आप चाहें तो इसमें पानी भी डाल सकते हैं, सोडा भी डाल सकते हैं, लिमका भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। मॉकटेल हमारा सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इस सिरप को एक कांच की बॉटल में भरकर एक महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं।
गर्मियों में कलरफुल मॉकटेल्स तो सभी को पसंद आते हैं। इसके लिए आप मेरी रसना की वीडियो भी देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, घंटे का बटन दबाना ना भूलें। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।